गुड मॉर्निंग गाइस, मेरा नाम है प्रदीप और आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं class 8 ka science मस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो कि एग्ज़ाम के पैटर्न पर देखा गया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर नियमित रूप से उगाए जाए तो उसमें तो उसे क्या कहते हैं। ठीक है, जब किसी जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर नियमित रूप से उगाए जाते हैं तो उसे क्या कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फसल, उसे फसल कहते हैं। ठीक है, उसे क्या कहते हैं, फसल कहते हैं। चलिए, अगर सामान्य तौर पर अगर देखा जाए तो फसल जो है वो बड़े पैमाने पर होता है जिससे कि अनाज की खेती होता है। ठीक है, कृषि किसको कहा जाता है, तो फसल उगाने की जो पद्धति होता है, जो क्रिया होता है, उसको कृषि बोला जाता है। ठीक है, और जिस फील्ड पर, जिस ज़मीन पर हम लोग खेती करते हैं, एक्चुअल में फसल उगाते हैं, उसे ही खेती कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बात कर लेते हैं। Question number two, question number two क्या है, राइजोबियम नामक जीवाणु किस फसल के जड़ में पाए जाने वाले ग्रंथियों में उपस्थित होते हैं। राइजोबियम नामक जीवाणु किस फसल के जड़ में पाए जाने वाले ग्रंथियों में उपस्थित होते हैं। चलो, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन क्या है, ऑप्शन है रेशेदार जड़ फसल, फलीदार फसल, अनाज फसल या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए तो इसका आंसर देख लेते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फलीदार फसल। ठीक है, क्या है, फलीदार फसल। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है कि ग्रीष्म ऋतु में उगाए जाने वाली फसल, ग्रीष्म ऋतु में उगाए जाने वाली फसल क्या होता है, रबी फसल, खरीफ फसल, जायद फसल या इनमें से कोई नहीं। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो रबी फसल जो होता है जिसमें ज़्यादा सनलाइट और ज़्यादा वर्षा का ज़रूरत होता है। ठीक है, रबी फसल में ज़्यादा वर्षा नहीं, खरीफ फसल में ज़्यादा वर्षा और ज़्यादा पानी की ज़रूरत होता है, बट रबी फसल में कम वर्षा और ज़्यादा हीट यानी कि ज़्यादा सूर्य के सनलाइट का ज़रूरत होता है। जायद फसल जितना भी क्रीपर और क्लिम्बर वाले प्लांट या फिर पौधा है, जैसे कि जैसे कि पंपकिन वगैरह, वाटरमेलन वगैरह, ये सब जायद फसल के अंदर में आता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ग्रीष्म ऋतु में उगाए जाने वाले जो फसल होता है वो जायद फसल होता है। ठीक है, ग्रीष्म ऋतु में उगाए जाने वाले फसल को जायद फसल कहते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, जंतुओं द्वारा प्राप्त खाद्य पदार्थ, ऐसा पदार्थ जो जंतु द्वारा प्राप्त किया जाता है, ठीक है ना, उसको क्या कहते हैं।
तो ऑप्शन है दाल, शहद, फल या चावल। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शहद। शहद एक ऐसा खाद्य पदार्थ है जो जंतुओं द्वारा प्राप्त किया जाता है, यानी कि मधुमक्खी द्वारा प्राप्त किया जाता है। मधुमक्खी क्या करता है कि प्रत्येक पुष्प में, मतलब कि फूल के जूस को निकाल करके और शहद बनाता है, जिसे कि हम लोग, जो हम लोग क्या करते हैं उसको ग्रहण करते हैं। यानी कि शहद जो है वो जंतुओं द्वारा प्राप्त किया गया खाद्य पदार्थ है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, रेशेदार फसल क्या होता है? ऑप्शन क्या है, सूर्यमुखी, कपास, चना या गेहूँ। तो रेशेदार फसल किसको कहा जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कपास। रेशेदार फसल जो होता है वो कपास होता है। ठीक है, रेशेदार फसल कपास के अंदर में आता है। चलिए क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः क्या है, फसल चक्रण से मिट्टी की उर्वरता। फसल चक्रण से मिट्टी की उर्वरता क्या होता है? बढ़ जाती है, घट जाती है, अपरिवर्तित रहती है या इनमें से कोई नहीं। फसल चक्रण से मिट्टी की उर्वरता क्या होता है? बढ़ जाती है, घट जाती है, अपरिवर्तित रहती है या इनमें से कोई नहीं। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बढ़ जाती है। एक्चुअल में फसल चक्रण जब हम लोग हर एक महीने में या फिर हर तीन तीन महीने में, कहने का मतलब ये है कि अगर हम लोग जायद, रबी और खरीफ उसके मौसम के अनुसार अगर फसल को लगाएंगे, यानी कि प्रत्येक बार अगर फसल को चेंज कर करके, परिवर्तित कर करके अगर लगाएंगे तो मिट्टी की उर्वरता क्या होगा, बढ़ती चली जाएगी। ठीक है, लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी हम लोग हमेशा एक ही, हमेशा क्या करते हैं कि एक ही तरह का फसल उपजाते हैं, जिसके कारण हमारे ज़मीन का जो मिट्टी की जो उर्वरता होता है वो घटती चली जाती है। ठीक है, तो इसीलिए मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाने के लिए हम लोग को क्या करना चाहिए, फसल चक्रण का उपयोग करना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, मिट्टी को उलटने पलटने वाला पोला करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ठीक है, मिट्टी को उलटने पलटने यानी कि पोला करने की प्रक्रिया को क्या कहलाता है? तो निराई, बुआई, जुताई या सिंचाई। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा उसको कहते हैं जुताई। जुताई से क्या होता है कि मिट्टी जो होता है वो ढीला होता है, जिसके कारण हम लोग जो कुछ भी प्लांट लगाएंगे तो उसकी जड़ क्या होगा, गहराई तक जाएगी और उसको अच्छी तरह से न्यूट्रिशन और पानी की प्राप्ति होगा, जिसके कारण हमारा फसल का पैदावार जो, जो होगा वो फसल का जो पैदावार होगा वो सही होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, दानों को भूसे से अलग करना कहलाता है। दानों को भूसे से अलग करना कहलाता है, क्या कहलाता है? निराई, कटाई, भंडारण या थ्रेसिंग। ठीक है, निराई, कटाई, भंडारण या थ्रेसिंग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है ना, यानी कि थ्रेसिंग। दानों को भूसे से अलग करने की जो प्रक्रिया होता है उसको थ्रेसिंग कहते हैं। ठीक है, चलिए थ्रेसिंग जो होता है हम लोग दो प्रकार से कर सकते हैं, या फिर हाथ से, यानी कि जो पुआल होता है उसको धान से अलग किया जाता है, या फिर हाथ से पटक करके, या फिर मशीन के द्वारा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, खरपतवार का उदाहरण है। क्या है खरपतवार का उदाहरण? तो सबसे पहले तो जान लेते हैं खरपतवार है क्या चीज़। ठीक है, तो खेतों में जब हम लोग धान या फिर कुछ और लगाते हैं तो उसके साथ अवांछित बहुत सारे घास फूस जो होते हैं वो निकल आते हैं। ठीक है ना, यही जो घास फूस जो अवांछित पदार्थ होता है उन्हीं को खरपतवार कहा जाता है। ठीक है, तो खरपतवार का उदाहरण यहाँ पे दिया गया है, क्या है? मसूर, गाजर घास, जूट या तीसी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है गाजर घास। ठीक है ना, गाजर घास जो होता है वो खरपतवार का एक उदाहरण है। खरपतवार क्या करता है कि मिट्टी से जो न्यूट्रिशन होता है उस न्यूट्रिशन को अब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके कारण क्या होता है जितने भी फसल उगाते हैं उस फसल को उतना ज़्यादा न्यूट्रिशन नहीं देता है जितना कि उसको ज़रूरत होता है। ठीक है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं समय समय पर खरपतवार को नष्ट करते रहते हैं ताकि ताकि जो फसल का जो पैदावार हो वो सही तरीक़ा से हो। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खरीफ फसल का उदाहरण। तो खरीफ फसल का उदाहरण क्या है? गेहूं, आलू, धान या सोयाबीन। ठीक है, गेहूं, आलू, धान या सोयाबीन। तो हम लोग जैसे कि जानते ही हैं कि खरीफ फसल के लिए क्या चाहिए, ज़्यादातर हीट चाहिए, ज़्यादा सनलाइट चाहिए, उष्मा चाहिए और अधिक वर्षा चाहिए। ठीक है ना, और इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो धान होगा। ठीक है ना, यहाँ पर खरीफ फसल के लिए सोयाबीन भी दिया गया है तो इसका राइट आंसर सोयाबीन भी हो जाएगा, लेकिन खरीफ फसल का जो राइट आंसर होगा वो धान भी होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, फसल से अनाजों को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है ना, फसल से अनाजों को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। कटाई, ओसाई, दोनी या फिर भंडारण। ठीक है ना, भंडारण कब किया जाता है? जब थ्रेसिंग वगैरह का प्रक्रिया क्लियर हो जाए। ठीक है ना, यानी कि धान को चावल, धान को पुआल से अलग करने के बाद उसको क्या किया जाता है, सेफ रखने के लिए, ठीक है, सुरक्षित रखने के लिए हम लोग उसको भंडार करते हैं। ठीक है ना, उसको एक जगह इकट्ठा करते हैं ताकि उसमें अंकुरित ना हो। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा द्रोणी। ठीक है ना, क्या करते हैं, द्रोणी, उस प्रक्रिया को द्रोणी कहते हैं।
फसल से अनाजों को अलग करने की जो प्रक्रिया होता है उसको द्रोणी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन रबी फसल है? निम्न में कौन रबी फसल है? धान, मक्का, चना या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चना। चना जो होता है वो रबी फसल होता है, ठीक है। एक्चुअल में रबी फसल के लिए क्या चाहिए? रबी फसल के लिए ज़्यादा हीट चाहिए, ज़्यादा सनलाइट चाहिए और कम पानी चाहिए, ठीक है ना। रबी फसल के लिए ज़्यादा सनलाइट और कम पानी। एक्चुअल में रबी फसल के लिए एक अच्छा सा उदाहरण है गेहूं भी, ठीक है। गेहूं भी क्या है? एक रबी फसल है। चना भी एक रबी फसल है और मटर भी एक रबी फसल होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतुओं द्वारा प्राप्त खाद्य पदार्थ क्या होता है? जंतुओं द्वारा प्राप्त खाद्य पदार्थ दाल, फल, चावल या शहद। तो इस क्वेश्चन का डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो शहद होगा, जो कि मधुमक्खियों से प्राप्त होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है? स्वपोषी का एक उदाहरण। दोस्तों अगर सेशन अच्छे लगे तो क्या करना है? लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो क्या करना है? सब्सक्राइब करना है, ताकि हर दिन आप लोग को इसी तरह का मोटिवेशन और मस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस प्राप्त हो, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं पोषी किसको बोला जाता है? जो पोषण लेता है, ठीक है ना। जो पोषण लेता है यानी कि जो खाद्य यानी कि जो भोजन लेता है उसको पोषी बोला जाता है, ठीक है। ये दो प्रकार का होता है, एक स्वपोषी होता है, एक परपोषी होता है, ठीक है। स्वपोषी जो अपना भोजन खुद बनाता है, परपोषी जो अपना भोजन के लिए किसी दूसरों पर डिपेंड करता है, ठीक है। स्वपोषी जैसे कि पेड़ पौधा और परपोषी जैसे कि ह्यूमन, जानवर, पंछी, ठीक है। पंछी, पेड़ पौधे या फिर ह्यूमन क्या करता है? अपने भोजन के लिए किन्हीं दूसरों पर यानी कि पेड़ पौधों पर या फिर जानवर पर डिपेंड करता है, ठीक है ना। अगर पेड़ पौधा फसल नहीं उगाएगा तो जंतु भी उसको नहीं खा सकता है। हम लोग भी डिपेंड करते हैं फसलों पर और पेड़ पौधा या फिर जानवरों पर, तो हम लोग क्या हो गए? परपोषी हो गए। स्वपोषी जो खुद से प्रकाश संश्लेषण के द्वारा खुद से भोजन बनाता है, जैसे कि पेड़ पौधा खुद से अपना भोजन बनाता है तो वो स्वपोषी हो गया। तो इसमें से स्वपोषी का जो उदाहरण हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? स्वपोषी का जो उदाहरण हो जाएगा वो आम का पौधा हो जाएगा, क्योंकि आम का जो पेड़ या पौधा है वो प्रकाश संश्लेषण की विधि द्वारा भोजन बनाता है और ये खुद पे डिपेंड करता है, ये खुद से भोजन बनाता है, इसीलिए स्वपोषी होता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना।